जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK. दोस्तों, sardar udham movie अब Amazon Prime के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ हो चुकी है। इसे रात को 10 बजे से स्ट्रीम पर लगा दिया गया था और इस मूवी की ओवरऑल लेंथ है 2 घंटे 40 मिनट की। लीड में आपको देखने को मिलेंगे विकी कौशल, जिन्होंने शहीद sardar udham singh का कैरेक्टर प्ले किया है। दोस्तों, कहानी है sardar udham singh की, जिन्होंने अपने बचपन में एक ऐसा हत्याकांड होते हुए देखा जिसके बाद उन्होंने अपने आप से एक शपथ ली कि वो इसका बदला लेकर रहेंगे और फिर कैसे उनकी जर्नी अपने बदले पे कंप्लीट होती है, ये सब जानने के लिए आपको देखनी होगी ये मूवी। लेकिन आइए मैं आपको बता देता हूँ इस मूवी में क्या अच्छा है और क्या बुरा, और क्या आपको इस पर अपना इतना टाइम स्पेंड करना चाहिए भी या नहीं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस मूवी की थोड़ी सी हिस्ट्री दे दूं तो सुजीत सरकार 20 साल से इस मूवी को बनाना चाहते थे, ये प्लॉट उनके दिमाग में था, लेकिन कभी फंडिंग कभी डेट्स की इशू की वजह से वो इसके ऊपर फोकस नहीं कर पाए। लेकिन फाइनली जब उन्होंने इसको एग्जीक्यूट किया है तो आपको इस मूवी में इतनी अच्छी डिटेलिंग मिलने वाली है, क्योंकि ये एक पीरियड ड्रामा मूवी है जहां आपको 1990 से 1940 के एरा के बीच में आपको बना के दिखाया गया है। तो दोस्तों, जो डिटेलिंग है, जिस तरीके से इसमें इंडिया और लंदन के सीन्स को क्रिएट किया गया है, सेटअप को बनाया गया है, चाहे वो डबल डेकर बसेज हों, तब के ऑफिसेज हों, पॉलिटिकल सिस्टम हो या रीजनल कास्ट सिस्टम्स हो, वो सब आपके सामने दोस्तों इतने अच्छे तरीके से डिटेल करके प्रेजेंट किए गए हैं कि आपको ऐसा लगता है कि आप उन एरा को जी रहे हैं। भले ही आपने दोस्तों हिस्ट्री इसकी बुक्स में पढ़ी हुई है स्कूल्स में, क्योंकि इंडियन कोर्स में इसे कवर किया जाता है, लेकिन फिर भी दोस्तों आप जितनी डिटेल इस मूवी में देखने वाले हैं, आप सोच भी नहीं सकते थे कि इस बारे में इतनी नॉलेज भी आपके सामने आ सकती है। इसके अलावा दोस्तों बात करूं अगर विकी कौशल की, उनको आपको दोस्तों इसमें 3 कैरेक्टर देखने को मिलेंगे। जब वो पहले 19 साल के बच्चे थे तब, उसके बाद दोस्तों उन्होंने जब उसको अपना एक साइलेंट लाइफ जी, एक स्पाई की तरह, जहां वो अपने मकसद में कामयाब होने के लिए इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करते रहे, और फाइनली जब उन्होंने एग्जीक्यूट किया अपने बदले को, ये सारी दोस्तों 3 फेजेस में उनकी लाइफ आपको देखने को मिलेगी। लेकिन जो मेजर टर्न ऑफ इवेंट्स आपको देखने को मिलेंगे वो थोड़ा later half of the movie में मिलेंगे, क्योंकि इनिशियल मूवी थोड़ी बिल्टअप आपको करती हुई नजर आएगी। लेकिन दोस्तों अगर आप इस मूवी को देख लेंगे तो आपको मज़ा आ जाएगा और आपके मुंह से बस यही निकलेगा, शहीद sardar udham singh, नॉट sardar udham singh. दोस्तों इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस मूवी में आपको बहुत गर्मजोशी वाले डायलॉग सुनने को मिलने वाले हैं जो आपके अंदर देशभक्ति का जो है रुतबा वो जगा देंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि इसको थोड़ा सा सटल रखा गया है। यहाँ पे डायलॉग बाजी कम देखने को मिलेगी लेकिन सटीक देखने को मिलेगी, नो नॉनसेंस टाइप की बातें होंगी और sardar udham singh कुछ ऐसी बातें ज़रूर करेंगे जो आपके दिल में घर कर जाएंगी। डेफिनेटली दोस्तों इस मूवी की लेंथ थोड़ी सी आपको फील ज़रूर होगी, 2 घंटे 40 मिनट की, लेकिन कहीं-कहीं पे ऐसी जगहें भी आएंगी जहां आपको थोड़े ब्लैंक सीन्स मिलेंगे और आप उन्हें फॉरवर्ड भी कर देंगे। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आप एक पेट्रियाटिक दिल रखते हैं और जानना चाहते हैं sardar udham singh की कहानी, तो शहीद sardar udham singh की कहानी आपको sardar udham movie में डेफिनेटली देखने को मिल जाएगी।
और अगर आप वाकई ऐसी मूवीज़ को फील करना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हैं इस मूवी को। आप इसको फैमिली के साथ भी देख सकते हैं, अपने बच्चों को भी दिखा सकते हैं, ताकि उनकी नॉलेज उस टाइम के एरा और उस टाइम की इंडिया की स्ट्रगल और फ्रीडम फाइट के बारे में और हो सके। दोस्तों, मुझे ये मूवी इसलिए पसंद आई क्योंकि मेरा इस तरफ ज़्यादा रुझान शुरू से है, लेकिन आपको ये मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Until I get back to the next review, it's goodbye from TubeTALK.